बच्चों को kurkure खाना बहुत ही पसंद है और ये अगर घर में बन जाए और बहुत ही जल्दी तो फिर क्या कहने। जब हमारे घर में चावल बनते हैं तो कई बार क्या होता है, चावल बच जाते हैं और फिर उन चावलों को हम क्या करते हैं, या तो हम फ्राई करके खा लेते हैं या फिर ऐसे ही हम उनको यूज़ कर लेते हैं। लेकिन आज हम बनाएंगे उन्हीं चावल का रीयूज करके बढ़िया से चटपटे से करारे थे इवनिंग टाइम स्नैक के रूप में kurkure, वो भी healthy वे में और घर के सामान से। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गीता और cook with Gita में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाते हैं kurkure, वो भी घर पर। तो इसके लिए लिए मैंने चावल, एक कटोरी चावल हैं जो बचे हुए, हमने जो चावल बनाए थे दोपहर के खाने में और में एक कटोरी चावल बच गए थे, तो वही चावल हैं ये। अब हम इन चावलों को एक मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। तो इन चावलों को हमें डाल के उसके बाद डालेंगे हम थोड़ा सा पानी। इसका हमें स्मूथ सा एक पेस्ट बनाना है, ज़्यादा पतला नहीं, बस हल्का सा पानी डाल के हम इसका अच्छा सा एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। इस कंसिस्टेंसी का रहना चाहिए आपका पेस्ट, ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। इस तरीके से मैंने इसको पीस लिया है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं सारे चावल के पेस्ट को। तो मैंने ये सारा चावल का पेस्ट ना निकाल लिया है बाउल में। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच डाले हैं मैंने बेसन के। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के करीब डालेंगे हम इसमें अरारोट। अगर आपके पास अरारोट नहीं है तो आप ले सकते हैं उसकी जगह दो चम्मच कॉर्नफ्लोर या फिर चावल का आटा, आपके पास जो भी है वो डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तीखी नहीं होती। और मैजिकल मसाला डालेंगे मैगी का, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसको डालना बहुत ज़रूरी है। और टेस्ट अनुसार डालेंगे नमक और डाल के सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार हो जाएगा हमें। इस तरीके से हम सारा इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसालों को, चावल को। ये लीजिए, हमारा तैयार हो गया एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट। तो अब हम क्या करेंगे, एक पॉलीथीन लेंगे खाली, आप दूध का पैकेट या कोई भी खाली पॉलीथीन आप ले सकते हैं। मैंने सूजी का पैकेट है वो लिया है। इसमें क्या करेंगे, हम सारे पेस्ट को अपने भर लेंगे। चम्मच की सहायता से भर लीजिए सारे पेस्ट को और इसको टाइट से बंद करके इस तरीके से हम इसमें लगाएंगे एक रबड़ बैंड। अच्छे से बांधना है जिससे खुले नहीं। तो इस तरीके से मैंने रबड़ बैंड से तीन से चार गठाने लगा दिए हैं जिससे ये अच्छे से बंद गया है, खुलेगा नहीं इससे। अब हमें क्या करना है, इस पैकेट के एक कोने को लेके कैंची से इसमें हल्का सा कट मार देंगे। ज़्यादा बड़ा छेद नहीं करना है हमें, हल्का सा ही कट करना है।
अब हमने कढ़ाई में तेल गरम करने रख दिया था पहले और तेज आँच पे ये कढ़ाई में तेल गरम हो गया है। अब गैस की फ्लेम को अभी हम हाई रखेंगे और इस तरीके से सारे kurkure हम डाल देंगे। आप इस तरीके से कैंची से काटते जाइए तो ये एक साइज़ के बनते हैं और देखने में भी अच्छे लगते हैं। तो इस तरह दबाते जाइए और एक हाथ से आप कैंची से कट करते जाइए, जल्दी बन जाते हैं। बहुत ही आसान तरीका है ये, आप इस तरीके से बना लीजिए। और अभी हमें इन कुरकुरों को छेड़ना नहीं है, इनको थोड़ा सिकने देना है और गैस की फ्लेम को अब हम कर देंगे मीडियम, क्योंकि हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो ये ऊपर से सिक जाएंगे लेकिन अंदर कच्चे रह जाएंगे। तो इसको हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही kurkure होने तक अच्छे से पकाना है। दो से तीन मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पर पकते हुए। अब ये बहुत ही अच्छे से kurkure करारे हो गए हैं। अब हम इनको डिश आउट कर लेते हैं, एक प्लेट में निकाल लेते हैं सारे कुरकुरों के हम। तो इस तरीके से मैंने सारे kurkure निकाल लिए हैं। अब इसी तरीके से मैं आपको दूसरा बैच भी सेक कर दिखाती हूँ। इस तरीके से दबाते जाइए आप एक हाथ से और इस तरीके से कैंची से कट करते जाइए। बहुत जल्दी बन जाते हैं, बहुत ही ईजी है ये बनाना। और इनको उलटते पुलटते हम इनको करारा होने तक मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। तो सारे kurkure तैयार हो गए हैं। अब हम इनको एक बड़े बर्तन में डाल लेंगे, क्योंकि हमें इसमें डालना है इसका मसाला। डाल के हम इसको और इसके टेस्ट को इनहेंस कर सकेंगे। आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं। देखिए इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, इसमें kurkure बने हैं। अब हम एक लेंगे खाली कटोरी और उसमें डालेंगे कुछ मसाले। ये लिया है मैंने आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच लिया है मैंने काली मिर्च का पाउडर। और साथ में डालेंगे उसमें थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें गरम मसाला। आप चाहें तो हल्का सा काला नमक भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन सारे मसालों को हम इन कुरकुरों के ऊपर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो ऐसे भी खा लीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं, नहीं तो आप इनको टेस्ट को और थोड़ा इन्हेंस कर सकते हैं। और मसाला हम छिड़क देंगे इसे और चटपटे बनेंगे। और एक बार इसको टॉस करते हुए अच्छे से मिला देंगे। तो लीजिए फ्रेंड, तैयार है हमारे चटपटे से झटपट बनने वाले kurkure. ये खाने में बहुत ही टेस्टी हैं और बहुत ही kurkure बने हैं, जैसा कि नाम है kurkure बने हैं, kurkure ही बने हैं।
तो फ्रेंड, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी तो अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री है। तो प्लीज़ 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 एक सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.